हलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू मैं चैनल आज इस वीडियो में आपको बताऊंगा कैसे आप ऐसा एक ब्लूटूथ स्पीकर बहुत ही आसानी से अपने घर पे बना सकते हैं और ये रिचार्जेबल भी है तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो सबसे पहले हमको लगेगा एक ऐसा 4x6 का PVC बॉक्स दो स्पीकर्स एक डिचार्जिबल बैटरी और ऐसा एक ब्लूटूथ प्लस ऑडियो अम्प्रिफायर सर्किट और इसके साथ इसका एक कैप भी मिलता है सबसे पहले हम PVC बॉक्स का जो कैप है वो ले लेंगे और उसके अंदर हमारा जो स्पीकर है और जो सर्किट है उसको बिठाने के लिए मार्किंग कर लेंगे PVC बॉक्स के कैप के उपर दो साइट बे दो स्पीकर्स और उपर ये हमारा जो सर्किट का जो कैप है वो हमने लगा दिया है और इसको अच्छी तरह से ग्लूगन की मदद से चिपका दिया है अब हम सर्किट को ले लेंगे और सर्किट के पीछे जो कनेक्शन से उन कनेक्शन पर वायर्स कनेक्ट कर देंगे तो सबसे पहले battery के दो points पे black और red wire connect कर दिया है और speaker के plus और negative पे yellow और green color के wire से हमने connection कर दिया है अब इस circuit को हम box के अंदर अच्छी तरह से fix कर लेंगे अब हम हमारे circuit के अंदर speakers connection करने के लिए जो दो points से उनको हम हमारे speakers के points के साथ connection कर देंगे अब हम battery ले लेंगे और battery का जो positive वाला point है उसके अंदर red wire और जो negative वाला point है उसके अंदर black wire को connect कर देंगे अब हम इसके box को अच्छी तरह से लगा लेंगे हमारा bluetooth box एक दम ready हो गया है यह इसका micro usb port यह है normal usb port और इसका charging port और यह है इसका on off switch अभी मैं इसको चेक करके दिखाऊंगा हमारा box अभी pairing के लिए ready है अभी मैं एक phone ले लूँगा और उसके bluetooth के साथ अपने box को अच्छी तरह से pair कर लूँगा the Bluetooth device is connected successfully pairing हो गया अभी मैं music को play करने वाला हूँ अब सांब कर आदे सकते आज आज में हो पारहा जो आज सबस्सें में हैं झाल झाल